अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamna Nadeem, I am your biology teacher for class 9th. Today our topic of discussion is careers in biology. जी स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज के टॉपिक में मैं आपको ये बताऊंगी कि Biology पढ़ने के बाद हम कौन-कौन से प्रोफेशंस को अडॉप्ट कर सकते हैं। जैसे पहले हम लोग ने Biology की इंपॉर्टेंस पढ़ी थी कि Biology पढ़ने का हमें क्या-क्या फ़ायदा होते हैं। सबसे बड़ी बात कि हमें Biology पढ़ने से अपने बारे में पता चलता है। इसके अलावा हम नेचर को भी स्टडी करते हैं। इसके अलावा हमें ये पता चलता है कि ओरिजिन ऑफ लाइफ कैसे हुआ। हम देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द कौन-कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं और उनका हमारी लाइफ पे क्या इफेक्ट है। आज जो करियर हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है मेडिसिन एंड सर्जरी। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मेडिसिन क्या होता है। The profession which deals with the diagnosis and treatment of diseases in human. हम देखते हैं कि मेडिकल फील्ड में सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि किस इंसान को कौन सी बीमारी है, यानी किसी भी बीमारी की तशखीस होना बहुत ज़रूरी है। यानी इलाज हम किस बेस पे करेंगे जब हमें किसी भी बीमारी की तशखीस हो जाएगी, यानी जब हमें पता चल जाएगा कि एक इंसान को कौन सी बीमारी है तो हम उसका इलाज शुरू करेंगे। हम देखते हैं डायग्नोसिस के डिफरेंट मेथड्स होते हैं। फिजिकल डायग्नोसिस भी हो सकते हैं, इसके अलावा केमिकल डायग्नोसिस भी हो सकते हैं। जैसे कि डॉक्टर्स फिजिकल टेस्ट या केमिकल टेस्ट करके किसी भी इंसान में बीमारी डायग्नोज कर सकते हैं। जब बीमारी डायग्नोज हो जाएगी उसके बाद हम उसका ट्रीटमेंट यानी इलाज स्टार्ट करेंगे। तो मेडिकल फील्ड में हम ये देखेंगे कि किसी भी इंसान को कौन सी बीमारी है और उसका इलाज क्या है। इसी तरह हम देखते हैं कि सर्जरी, सर्जरी भी मेडिसिन की ही एक फील्ड है, लेकिन हम इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंट काम करेंगे। जैसे कि हम देखते हैं in surgery the parts of the body may be repaired, replaced और रिमूव्ड। इसका मतलब ये हुआ कि सर्जरी में अगर कोई भी इन्फेक्टेड पार्ट है तो हम उसको या तो रिपेयर कर लेंगे या हम उसको किसी भी सही पार्ट से रिप्लेस कर देंगे या फिर हम किसी भी इन्फेक्टेड पार्ट को अपनी बॉडी से अलग कर देंगे। जैसे इसकी एग्जांपल हम यूं कह सकते हैं कि किसी को रीनल स्टोन्स हो गए, यानी किडनी में स्टोन्स हो गए हैं, तो हम रीनल सर्जरी करेंगे और उन स्टोन्स को रिमूव कर देंगे सर्जरी के थ्रू। इसी तरह अगर किसी की किडनीज फेल हो गई हैं तो हम उस किडनी को क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे विद द इफेक्टिव वन, यानी इसका मतलब ये हुआ कि हम किडनी ट्रांसप्लांट कर लेंगे। अगर किसी का लिवर यानी जिगर काम नहीं कर रहा तो भी हम उसको रिप्लेस करा सकते हैं लिवर ट्रांसप्लांटेशन के थ्रू।
इसका मतलब ये हुआ कि Biology पढ़ने से हम लोग मेडिसिन या सर्जरी के प्रोफेशन को अडॉप्ट कर सकते हैं। मेडिसिन या सर्जरी को अडॉप्ट करने के लिए हमें एमबीबीएस करना पड़ेगा और उससे पहले हमें Biology पढ़नी पड़ेगी एफएससी यानी इंटर लेवल पे। अब हमारे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है मेडिकल फील्ड से, और वो ये है कि एक सेकंड में 25 million new cells can be produced in our body, यानी हमारी बॉडी में एक सेकंड में 25 मिलियन न्यू सेल्स प्रोड्यूस हो जाते हैं, यानी बन जाते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग अपने मैसेजेस की स्पीड देखें, यानी नर्व इम्पल्सेस जो हमारे ब्रेन से मैसेज हमारे बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाती हैं और हमारे बॉडी पार्ट्स से मैसेजेस ब्रेन तक पहुंचाती है, तो उसकी स्पीड कितनी होती है? किसी भी एक नर्व इम्पल्स की स्पीड होती है 400 किलोमीटर पर आवर। इसके बाद जो हम लोग प्रोफेशन स्टडी करने जा रहे हैं वो है फिशरीज का। फिशरीज क्या होती है? फिशरीज यानी माहीगीरी। हम देखते हैं कि Biology पढ़ के हम लोग फिशरीज की तरफ भी जा सकते हैं, यानी हम लोग इसको एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमारे पास फिश से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी, यानी हम पढ़े लिखे होंगे, तो हम लोग फिशरीज के प्रोफेशन को अच्छे तरीके से अडॉप्ट भी करेंगे और इसके अंदर बहुत नई नई इम्प्रूवमेंट्स भी ला सकेंगे। तो फिशरीज को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, the profession which deals with the fish production is called fisheries. हम देखते हैं कि पाकिस्तान पर भी फिशरीज पे बहुत काम हो रहा है और पाकिस्तान में बहुत सारे फिशरीज के डिपार्टमेंट्स हैं जहां पर हम लोग प्रोफेशनली इस फील्ड को अडॉप्ट करके पढ़ के हम वहां पर जॉब्स ले सकते हैं और अपनी फिशरीज के डिपार्टमेंट को मज़ीद एडवांस और इम्प्रूव कर सकते हैं। हम देखते हैं कि फिशरीज का रोल क्या होता है, तो इसका रोल ये है, यानी ये हमारी लाइफ में क्या किरदार अदा करता है। तो हम देखते हैं कि फिशरीज क्या काम करता है कि fisheries enhance the quality and quantity of fish production. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लोग इसको प्रोफेशनली एज अ प्रोफेशन अगर हम फिशरीज को अडॉप्ट करते हैं तो हम लोग फिश की क्वालिटी को भी अच्छा कर सकते हैं और इसके अलावा हम उसकी क्वांटिटी यानी नंबर ऑफ फिश को भी बढ़ा सकते हैं, और जिससे कोई भी इंसान अपना इसको ज़रिए माश यानी इसको एज अ प्रोफेशन जो है वो अडॉप्ट कर सकता है और अपनी रोज़ी कमा सकता है। हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोग फिशरीज के प्रोफेशन में इंटरेस्टेड हैं और इसको अडॉप्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी हमें ज़ूलॉजी या Biology पढ़नी पड़ेगी, ग्रेजुएशन लेवल पे या मास्टर्स लेवल पे। जो स्टूडेंट्स ज़ूलॉजी और Biology रखेंगे वही फिशरीज की फील्ड में आगे जा सकते हैं, क्योंकि उनके पास सारी के सारी फिश से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी।
और वो अच्छे से इस डिपार्टमेंट को इन्हांस कर सकते हैं और इसी तरह फ़िश की प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। हमारे पास फिशरीज से रिलेटेड भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है और वो ये है कि a person who practices recreational fishing is called an angler. यानी ऐसा इंसान जो सिर्फ अपनी तफरीह के लिए फिशिंग करता है, अपने एज ए उसको प्रोफेशन अडॉप्ट नहीं करता बल्कि सिर्फ तफरीह के लिए या अपने शौक़ के तौर पे जो है वो फिशिंग करता है, उसको हम कहते हैं एंगलर। एंगलर क्या काम करता है कि वो एज ए स्पोर्ट या फिर अपने शौक़ के लिए जो है वो फिशिंग करता है। जी स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है एग्रीकल्चर। पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क है और हमारी जो इकोनॉमी है उसका बहुत ज़्यादा हिस्सा हमारी ज़राअत से ही रिलेटेड है। हम देखते हैं कि अगर एक एजुकेटेड पर्सन ज़राअत को पढ़ के एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट करे और एक अनएजुकेटेड पर्सन ज़राअत को एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट करे तो उन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, क्योंकि वो पर्सन जो कि एग्रीकल्चर की फील्ड को पढ़कर अच्छे तरीके से समझ के ज़राअत की फील्ड में आया तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से ज़राअत को इम्प्रूव कर सकता है। लेकिन वो इंसान जो अनएजुकेटेड है, जिसके पास इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, तो वो कभी भी ज़राअत में वो इम्प्रूवमेंट नहीं ला सकता जो कि एक एजुकेटेड पर्सन ला सकता है। तो इसलिए हम देखते हैं कि अगर हमने एग्रीकल्चर की फील्ड को अडॉप्ट करना है तो हम लोग इसको अच्छे तरीके से स्टडी करने के बाद अडॉप्ट करें। अगर हम एग्रीकल्चर को डिफाइन करना चाहें तो इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह है, this profession deals with food crops and animals which are the source of food. यानी एग्रीकल्चर में हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्रॉप्स के बारे में या फसलों के बारे में नहीं पढ़ते, बल्कि एग्रीकल्चर में हम लोग उन एनिमल्स के बारे में पढ़ते हैं जिसको हम लोग एज अ फूड इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम देखते हैं काउ, बफलो, शीप, ये सब भी एग्रीकल्चर की फील्ड में ही आती हैं। हम देखते हैं कि हमारे जीडीपी का जो 26% हिस्सा है वो डिपेंड करता है हमारी एग्रीकल्चर पे, और अगर हम लोग एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करेंगे तो हमारी इकोनॉमी भी दिन ब दिन बेहतर होती जाएगी। हम देखते हैं कि एक एग्रीकल्चरिस्ट का काम क्या होता है। An agriculturist works for the betterment of crops like wheat, rice, corn, etc. and animals like buffalo, cows and sheep. यानी हम देखते हैं कि एक एग्रीकल्चरिस्ट क्या काम करता है, वो इम्प्रूवमेंट लाता है या वो दिन ब दिन जो है वो बेहतर बनाता है किसको, क्रॉप्स को, इसके अलावा उन एनिमल्स को जिसको वो पाल रहा होता है उसके अंदर दिन ब दिन जो है वो क्या लाता है, बेहतरी लाता है। अगर हम लोग एग्रीकल्चर की फील्ड को एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट करना चाहते हैं तो हमें मास्टर्स या ग्रेजुएशन लेवल पे ज़ूलॉजी, बॉटनी या Biology पढ़नी पड़ेगी। इस तरह हम बेहतर तरीके से एग्रीकल्चर के अंदर मज़ीद इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं और अपनी इकोनॉमी में अपना अच्छे तरीके से हिस्सा डाल सकते हैं। हम देखते हैं हमारे पास एग्रीकल्चर की फील्ड से रिलेटेड जो इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि हमारे पास जो पाकिस्तान की मेजर क्रॉप्स हैं वो वीट है, शुगर केन है, कॉर्न है, कॉटन है। इसके अलावा हम देखते हैं बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं जो कि हम एक्सपोर्ट भी करते हैं। जो नेक्स्ट प्रोफेशन है वो है एनिमल हस्बेंड्री का। एनिमल हस्बेंड्री एग्रीकल्चर से ही रिलेटेड है मगर थोड़ी सी डिफरेंट है। हम अगर इसकी डेफिनेशन को देखें तो वो ये है कि it is a branch of agriculture which deals with the care and breeding of domestic animals, livestock like sheep, buffalo, cow, etc. हम इस फील्ड में ये पढ़ेंगे कि हम लोग किस तरीके से अपने मवेशियों की देखभाल कर सकते हैं और उनकी प्रोडक्टिविटी में इजाफा कर सकते हैं। अगर हम लोग एनिमल हस्बेंड्री को एज ए प्रोफेशन अडॉप्ट करना चाहते हैं और पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए हमें मास्टर्स या ग्रेजुएशन लेवल Biology पढ़नी पड़ेगी, तभी जाकर हम लोगों को अच्छे तरीके से पता चल सकेगा कि कौन-कौन से मेथड्स या कौन-कौन सी टेक्निक्स ऐसी हो सकती हैं कि जिससे, जिसको इस्तेमाल करके हम ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने मवेशियों का ख्याल रखें और उनकी प्रोडक्टिविटी में इजाफा कर सकें। हमारे पास एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड और वो ये है कि हमारे जो लाइव स्टॉक है वो हमारे जीडीपी का 11.7% है और 2020 में जो बफलोज की प्रोडक्टिविटी थी, यानी कितनी बफलोज हमारे पास थी, तो वो थी 41.2 मिलियन। इसी तरह अगर हम लोग कैटल की बात करें तो 49.6 मिलियन थी, 5.4 मिलियन डंकीज की तादाद थी। इसके अलावा 78.2 मिलियन गोट्स थी और 30.9 मिलियन शीप की प्रोडक्टिविटी थी हमारे पास। जी स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आ गया होगा, लेकिन ये मुझे कैसे पता चलेगा, तो हमारे पास है छोटा सा क्विज और मैंने आपको जैसे पहले भी बताया हुआ है कि क्विज के अंदर जो क्वेश्चंस होते हैं वो सारे के सारे प्रीवियस एग्जाम्स में बहुत बार रिपीट हो चुके हैं। तो आप लोगों ने इस क्विज को अच्छे तरीके से रिव्यू करना है और अपना आप को जज करना है कि इसमें से कितने क्वेश्चंस हैं जो जिनके आंसर्स आप लोगों को आते हैं, और अगर किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड आपको आंसर नहीं आता तो आप उसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लें, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। सबसे पहले जो हमारे पास क्विज का क्वेश्चन है वो है व्हाट इज मेडिसिन। मेडिसिन के बारे में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि the profession which deals with the diagnosis and treatment of disease in human beings, यानी मेडिसिन वो फील्ड है या वो प्रोफेशन है जिसके अंदर हम लोग किसी भी बीमारी की तशखीस करते हैं, यानी ये देखते हैं कि किसी भी इंसान को कौन सी बीमारी है और फिर हम देखते हैं कि इसका इलाज क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है डिफाइन सर्जरी। तो सर्जरी की डेफिनेशन भी बहुत ही ईजी है और वो क्या है, in surgery the parts of the body may be repaired, replaced और रिमूव्ड। यानी सर्जरी में हम क्या करते हैं, कोई भी इन्फेक्टेड पार्ट बॉडी का हम लोग उसको ठीक कर लेंगे यानी रिपेयर कर देंगे, या फिर उसको क्या कर लेंगे, इफेक्टिव पार्ट के साथ रिप्लेस कर देंगे। और तीसरा क्या कि हम उस इन्फेक्टेड पार्ट को अपनी बॉडी से ही अलग कर देंगे यानी रिमूव कर देंगे उस इन्फेक्टेड पार्ट को। जैसे कोई भी हमारा बॉडी पार्ट है जो कि क्या है, कैंसरस है, ठीक है, अगर हम लोग उसको रिमूव करना चाह रहे हैं तो हम उसको बॉडी से रिमूव कर देंगे ताकि वो बाकी जो इर्द गिर्द वाले सेल्स हैं या टिश्यूज हैं उनको डैमेज ना कर सके। इसके बाद हम देखते हैं जो थर्ड क्वेश्चन है वो है गिव रोल ऑफ फिशरीज। तो फिशरीज का क्या रोल है वो मैंने आप लोगों को बताया था कि fisheries enhance the quality and quantity of fish production, यानी फिशरीज को एडॉप्ट हम लोग क्यों करते हैं ताकि हम लोग क्या कर सकें, फिश की प्रोडक्शन को इम्प्रूव कर सकें, उसकी क्वालिटी को भी बेहतर बना सकें और उसके नंबर को भी, फिश के नंबर को भी इंक्रीज कर सकें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डिफाइन एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने आप लोग को जो दिया है वो है एक शॉर्ट क्वेश्चन, यानी आप लोग डेफिनेशन लिखेंगे। तो इसके अंदर हम लोग क्या, इसकी एग्रीकल्चर की क्या डेफिनेशन है कि the profession which deals with the food crops and animals which are the source of food, यानी ऐसा प्रोफेशन या ऐसा पेशा जो कि फूड क्रॉप्स या एनिमल से रिलेटेड है और हम लोग क्या इससे हासिल करते हैं, अपना फूड हासिल करते हैं। यानी फूड हम लोग उस जो हमारी क्रॉप्स हैं या एनिमल्स हैं उनसे उनसे हम लोग क्या हासिल करते हैं, उनसे हम लोग फूड हासिल करते हैं, यानी उसको हम लोग एज अ फूड इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं रोल ऑफ एग्रीकल्चरिस्ट, यानी एक एग्रीकल्चरिस्ट क्या करता है, तो क्या काम करता है agriculturist. An agriculturist works for the betterment of crops like wheat, rice, etc. and animals like buffalo, cow, goat, etc. from which we can get food. ये हम लोग क्या, इसका इसका मतलब क्या हुआ कि एक एग्रीकल्चरिस्ट जो है वो क्या काम करता है, एक एग्रीकल्चरिस्ट जो है वो किसी भी क्रॉप को या किसी भी एनिमल के अंदर जो है उसकी प्रोडक्टिविटी में इम्प्रूवमेंट लाता है ताकि हमारी जो फाइनल यील्ड है हमारे पास वो बेहतर आ सके। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि व्हाट इज एनिमल हस्बेंड्री। तो एनिमल हस्बेंड्री क्या है? Animal husbandry is the branch of agriculture which deals with the care and breeding of domestic animals livestock like goat, sheep, etc. इसके बाद हम देखते हैं कि हमारे पास दो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे प्रीवियस एग्जाम्स में रिपीट हो चुके हैं। तो यहाँ ये जो अभी आप लोगों ने करियर्स पढ़े हैं, जो अभी मैंने आप लोगों को फोर करियर्स पढ़ाए हैं, उनमें से जो है वो मेडिसिन और सर्जरी पे भी नोट आ सकता है। और इसके अलावा हम देखते हैं कि एनिमल हस्बेंड्री भी आपको डिस्कस करने के लिए दिया जा सकता है एज अ लॉन्ग क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चंस थे जो आप लोगों ने अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने हैं, और अगर आप लोगों को इनमें से कोई भी क्वेश्चन नहीं आता तो फिर आप अच्छे तरीके से उसकी तैयारी करें ताकि आप लोग के एग्जाम में अगर आपसे कोई भी इस, इसमें से क्वेश्चन पूछा जाए तो उस वक्त आप लोगों को उसका आंसर आता हो। जी स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ा Careers in Biology, यानी Biology को स्टडी करने के बाद हम कौन-कौन से प्रोफेशन को अडॉप्ट कर सकते हैं। ये सवाल बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं कि क्या जो हम स्टडी कर रहे हैं वो हमारे लिए प्रोफेशनली भी इम्पोर्टेंट है या नहीं। तो मैंने आज आप लोगों की मुश्किल थोड़ी सी आसान कर दी कि अगर आप लोग Biology को स्टडी कर रहे हैं तो आप लोग बहुत सारे प्रोफेशन से जो कि अडॉप्ट कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज का लेक्चर आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। जो क्विज मैंने आप लोगों से किया उसके अंदर जितने भी क्वेश्चंस थे उनको अच्छे तरीके से रिव्यू कीजिएगा, अच्छे तरीके से प्रिपेयर कीजिएगा, क्योंकि वो आप लोगों के एग्जाम वाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगले लेक्चर तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।